आयोध्य में राममंदिर निर्मान को लेकर धार्मिक संगटनों ने जन अंदोलन कर धर्म सभाएं की जा रहे हैं। संसमाज के प्रतनीदी भाग लेंगे। गांदी चौक पर होने वाले इस सारवजनिक कारिकरम के बाद हमिरपूर के सांसत अनुराक ठाकुर को ग्यापन सौंप कर केंदिय सरकार से मंदिर निर्मान की दिशा में ठोस कदम उठाने की मांग की जाएगी। वकाइदा हमिरपूर में होने वाले कारिकरम के लिए पूरी रूप रेखा तयार कर ली गई है और कारिकरम को सफल बनाने के लिए तयारियां की जा रही है। बिलासपर विभाग के बजरंग दल के सेयोजक अनिल शर्मा ने बताया कि 10 दिसंबर को हमिर प्रगांधी चौक पर आयोध्या राममंदिर निर्मान को लेकर धरमसभा का आयोजन किया जा रहा है जिसके लिए तयारियां पूरी की जा रही है। उन्होंने बताया कि धरमसभा के दोरान हमिर पू संस्तिक शेत्र के विशिफ हिंदू परशिद बजरंग दल और हिंदू संगटनों के हजारों लोग हिस्सा लेंगे। रासपूर, हमिरपूर, उन्ना, देरा और धरंपूर के लगवग दस से पंदरा हजार लोगों की आने की आप राश्चा हितारे अकांशा है। और इसमें मुख्य बक्ता जो है अपने संत रहेंगे और कुछ बक्ता जो है हमारे विश्व हिंदू परसद और संग परिवार के रहेंगे। क्या रहेगा पी इस का लेकर्ण का क्यों धर्म संसदाई विजित की है। इसका में जो देशे है वो राम जन्म भुणी ही है। कि मानिया पालिका से जो हमारी आस थी, तो हमारी आस बहुती थी नियापालिका के प्रतिपरैंटू, नियापालिका में मात्र 3 मिन इस मुद्दे को सुना था, जिसमें जो राम完 chromosomes कि पक्स के करफ से बकी को सुनने का मुखका भी नहीं दिया है। पानिय सरवोच नेयले के मुखे नायदीज का कहना है कि ये प्रात्मिक्ता का बिश्य नहीं है जब कि ये बिश्य लबब बार्थ बर्स के सौकरोर हिंदू की आस्ता से जोड़ा हुआ बिश्य है जो रूप रेकर रहेगी वो बिलासपूर, हमिलपूर, उन्ना, देहरा और धर्मपूर के जो लोग हैं वो रहेंगे हिंदू समाज के और अल्प संग के बर्गों के भी कुछ लोग इसमें सेयोग कर रहे हैं और इसमें लग लग 10 से 15,000 लोगों के आने का रहेगा